Welcome friend, welcome our YouTube channel success point technical classes. दोस्तों ब्रेकिंग न्यूज है CSJMU से छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी की खबर लेकर आया हूं। दोस्तों देखिए, बहुत सी डेट चल रही थी कि आपके एग्ज़ाम है जो 10 मई से स्टार्ट हो जाएंगे, कभी आया कि 10 जून से आपके स्टार्ट हो जाएंगे, 15 जून से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। CSJMU, देखिए दोस्तों, CSJMU का सीधा टारगेट है जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, चाहे वो UG के हों या PG के हों, स्नातक के हों या परास्नातक के हों, उनके एग्ज़ाम पहले कंडक्ट कराने पर जोर दे रही है दोस्तों CSJMU। और एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ दोस्तों, लास्ट ईयर के कैंडिडेट्स हों उन्हीं के एग्ज़ाम कराना चाहती है वो। अभी अभी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के बारे में नहीं सोचा जा रहा है, और फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के बारे में प्रपोजल ये दिया जा रहा है कि उनको प्रमोट कर दिया जाए, उनको नेक्स्ट क्लास में प्रमोट कर दिया जाए, और फिर जब नेक्स्ट क्लास में वो जाएंगे, नेक्स्ट क्लास में जब वो प्रमोट कर दिए जाएंगे तो उस नेक्स्ट क्लास में एग्ज़ाम होंगे उनके। एग्ज़ाम होने के बाद जो जैसे आप फर्स्ट ईयर के हैं तो आपके सेकेंड ईयर में जाएंगे, जब सेकेंड ईयर में आप जाएंगे तो सेकेंड ईयर में जो आपके एग्ज़ाम होंगे उसमें जो नंबर आएंगे वही आपके फर्स्ट ईयर में उसके उसी को रिमार्क किया जाएगा कि आपके अप्रॉक्स इतनी ही परसेंट फर्स्ट ईयर में बन रहे थे, तो उस हिसाब से आपकी मार्किंग कर सकते हैं। अभी ये डिसाइड नहीं हुआ है, फाइनल डिसीजन नहीं है इस पर, इस पर विचार कर रही हैं यूनिवर्सिटीज़, क्योंकि सभी कैंडिडेट्स के, सभी स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम कराना बहुत ही मुश्किल हो रहा है। तो दोस्तों जो लास्ट ईयर के स्टूडेंट उनके लिए ये खबर है दोस्तों कि ऑनलाइन जो बैठक में, परीक्षा समिति की ऑनलाइन बैठक में ये फैसला लिया गया है दोस्तों। क्या फैसला लिया गया है उसके बारे में बात करेंगे। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये बहुत ही विश्वसनीय अखबार है जागरण, जागरण संवाददाता कानपुर की खबर है दोस्तों। ये आज की खबर है 19, जो संडे 19 तारीख की, 19 अप्रैल की खबर आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों कि वार्षिक परीक्षाएं 20 मई से शुरू होंगी। सबसे पहले स्नातक और परास्नातक स्तर की अंतिम वर्ष की कक्षा छात्रों की परीक्षाएं की जाएंगी। ये शनिवार को फैसला हुआ। विश्वविद्यालय परीक्षा समिति जो है उसकी ऑनलाइन बैठक बुलाई गई। नीलिमा गुप्ता जी कुलपति थी उनकी, उसमें कुलपति जी के उस अध्यक्षता में ये बैठक हुई दोस्तों। और कुल सचिव अनिल यादव भी जी ने कहा कि जहाँ जहाँ सेमेस्टर की चल रही हैं क्लासेस उनको कंप्लीट कराना है, 30 अप्रैल तक उनको कंप्लीट कराना है सेमेस्टर की क्लासेस। और सेमेस्टर की क्लासेस के लिए ऑनलाइन स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करा रहा है CSJMU। अगर आपने स्टडी मटेरियल से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो आप मेरे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, या इसके डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आपको उसको देख सकते हैं और पढ़ाई कर सकते हैं दोस्तों। और इसकी देखिए एक सदस्य सदस्यीय उप समिति का गठन किया गया है इस निगरानी के लिए, और उसके साथ साथ नए जो प्रवेश परीक्षा है, मतलब जो ट्वेल्थ के कैंडिडेट्स हैं, ट्वेल्थ करने के बाद या यूजी के बाद वो प्रवेश करने के लिए एक टीम बना दी जाएगी दोस्तों, एक सदस्य की समिति बना दी जाएगी, उसमें कौन-कौन लोग रहेंगे उनके नाम दिए गए हैं और उसके साथ-साथ ये प्रमोट भी करेंगे। और क्या डिसीजन होगा कि ट्वेल्थ के बाद आपको यूजी और पीजी के कोर्सेज, मतलब यूजी के बाद जो पीजी कोर्सेज करते हैं और ट्वेल्थ के बाद जो अंडर ग्रेजुएशन के कोर्सेज करते हैं उनके एडमिशन्स किस तरीके से होंगे, क्या सीईटी होगा या नहीं होगा, एंट्रेंस टेस्ट होगा या नहीं होगा कॉलेजेस के लिए, वो डिसाइड करेंगे कि ये समिति डिसाइड करेगी कि आपको किस तरीके से एडमिशन देना है और कब तक एडमिशन कराना है, मतलब नया सत्र कब लेकर आना है। तो दोस्तों आपको मैं बड़ी न्यूज़ दे रहा हूँ कि 20 मई से आपके exam date conduct कराने की कोशिश की जा रही है और सारा सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। बहुत सारे कॉलेजेस होंगे तो आपके जो सेंटर्स हैं वो भी चेंज किए जाएंगे। इससे रिलेटेड नोटिस बहुत जल्दी CSJMU जारी करेगा। जैसे ही नोटिस कोई जारी करेगा मैं आपको official notice दिखाऊंगा दोस्तों। अभी ये बहुत ही विश्वसनीय खबर है दैनिक जागरण की तरफ से, कानपुर का बहुत ही फेमस अखबार है दोस्तों। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। Thank you friends.